हेलो स्टूडेंट, आप सबका Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। Crack UPSC CSE GS with India's largest learning platform है ये। यदि आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं या Subscription लेते हैं तो आपको daily live classes, structure course उपलब्ध होगा, लाइव टेस्ट एंड क्विज के साथ अनलिमिटेड एक्सेस की सुविधा प्राप्त होगी। अर्थात आप जितनी बार चाहें देख सकते हैं, जो आपके लिए एक बेहतरीन अवसर है। लेकिन यह सुविधा तभी मिलेगी जब आप Unacademy के लर्निंग ऐप को डाउनलोड करेंगे। आप सोचो जरा, आप मैं अपनी बात करूं, मेरा नाम Yashwant Kumar Singh है और पिछले 15 से 20 वर्षों से मैं UPSC के बच्चों के लिए पढ़ा रहा हूं और मेरे पढ़ाए हुए 100 प्लस बच्चे ias में सिलेक्शन ले चुके हैं। स्टेट पीसीएस की बात करूं, उसकी तो गिनती की ही नहीं जाती। मैं प्रेजेंट टाइम में निश्चय ias एकेडमी में डायरेक्टर हूं। ये कोचिंग दिल्ली के मुखर्जी नगर में स्थित है। पिछले 16 वर्षों से मुखर्जी नगर में कार्यरत है। मैं इस निश्चय ias एकेडमी का डायरेक्टर हूं और मैं polity, economics, internal security, governance इत्यादि क्लास में लूंगा। यदि आप Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ते हैं तो आपको इंडिया के बेहतरीन टीचर रोमन सैनी, मृणाल पटेल, प्रकाश कुमार, आयुष संघवी, आशीष मलिक जैसे टीचर से पढ़ने का अवसर मिलेगा, जो आपके सिलेक्शन में सहयोग दे सकता है। यदि आप इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म से जुड़ते हैं तो बहुत सारे कोर्सेज हैं, history, geography, science tech, environment, ecology इत्यादि। अब हम बात करें, दो तरह के कोर्स हैं, एक प्लस एक आइकॉनिक। हमेशा जो प्लस है, बात करें यदि आप निश्चय, निश्चय यदि आप निश्चय के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं, रेफरल कोड का उपयोग करते हैं तो आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा।
हमेशा ध्यान दो, यदि निश्चय के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं तो आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा, अर्थात फीस आपकी कम हो जाएगी। अंततः आइकॉनिक कोर्स की बात करें, आइकॉनिक कोर्स की यदि बात की जाए तो प्लस और आइकॉनिक में बेसिक डिफरेंट क्या है? आइकॉनिक में personal coach, daily mains quiz answer practice, study planner और पर्सनलाइज्ड फीडबैक की सुविधा मिलती है जो प्लस में नहीं है। आइकॉनिक की फीस ज्यादा है, लेकिन यदि आप निश्चय के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं निश्चय, तो आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा। इस Unacademy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर ऑप्शनल कोर्स की सुविधा भी उपलब्ध है। ऑप्शनल कोर्स पर यदि आप निश्चय के रेफरल कोड का उपयोग करते हैं तो यहां भी आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा, जो आपके लिए लाभदायक साबित हो सकता है। एक बात मैं कहना चाहता हूं, मैं क्लास ले रहा हूं Internal Security का, मेजर क्लास में लूंगा पॉलिटी, गवर्नेंस, इकोनॉमिक्स क्लास में लूंगा, <clears throat> लेकिन मेरा तरीका एकदम अलग है। आप लगातार पिछले क्लास में देख रहे होंगे मैं लिखना सिखा रहा हूं, क्योंकि मेंस क्वालिफाई करना है। मान लीजिए प्रीलिम्स हो भी गया और लिखना नहीं आता तो किसी काम का नहीं है। अंततः चल क्या रहा है? मेंस। क्या हम बात करें, आप सोचो जरा, आप क्या आपको मेंस के लिए काम करना है, लिखना सीखना है? यदि मेरे पढ़ाने का तरीका आपने देखा होगा, मैं एक एक चीज लिख रहा हूं, प्रश्न क्या बनेगा, आंसर कैसे चलेगा, ये चीज मैं आपको लगातार बता रहा हूं। जानते हो क्यों? क्योंकि बुकिश चीज, किताबी भाषा कभी याद नहीं हो सकती। जितनी सरल भाषा में आप समझोगे उतना ही आपके लिए आसान होगा, लाभदायक होगा याद करना। अब मैंने ये कहा था पहली क्लास में कि upsc का पेपर उठाओ और देखो कि जहां किताबें खत्म हो रही हैं वहां से upsc प्रश्न पूछ रहा है। मान लिया जाए आप किताब, आपने किताब रट भी लिया और आपको लिखना नहीं आता तो किसी काम का नहीं। इसलिए टॉपिक को समझाने के बाद मैं प्रश्न उठाता हूं कि देखो प्रश्न क्या बनेगा, वो आंसर कैसे चलेगा। कुछ दिन बाद में आपको आंसर लिखना सिखाऊंगा कि आंसर लिखा कैसे जाता है, और यकीन करो मैं आपको सिखा दूंगा। यदि आप मुझसे जुड़ोगे तो मैं लिखना सिखा दूंगा। अभी शुरुआत है, जैसे जैसे मेरी क्लास आगे बढ़ती जाएगी मैं बहुत सारे प्रश्नों को उठाऊंगा। यूपीएससी में क्या पूछा गया है, फ्यूचर में क्या बनेगा, उन सारे प्रश्नों को उठाऊंगा और प्रश्नों को फ्रेम करूंगा मैं। पर मेरा तरीका अलग है हमेशा। चलो आप हम सीधे टॉपिक पर आते हैं। हम टॉपिक की बात करें, एक चीज ध्यान देना इस बात को, मैं क्लास ले रहा हूं Internal Security का। पिछली क्लास में मैंने यह बताया था आतंकवाद क्या है और आतंकवाद को आज तक परिभाषित क्यों नहीं किया गया, ये बात हम लोग कर चुके थे। यदि आतंकवाद को परिभाषित कर दिया जाए तो उसका परिणाम क्या होगा। अब बात करेंगे जितने भी आतंकी संगठन हैं उनका उद्देश्य क्या है और उनके वर्गीकरण की बात करेंगे। हमेशा जैसे हम ये बात करें कि उद्देश्य के आधार पर आतंकी संगठन का वर्गीकरण, हमेशा ध्यान दो इस बात को। जैसे उद्देश्य के आधार पर आतंकी संगठन का वर्गीकरण, संगठन का हम वर्गीकरण की बात करें, यदि आतंकी संगठन के वर्गीकरण की बात की जाए तो तीन तरह के आतंकी संगठन होते हैं हमेशा। पहली बात, ऐसे आतंकी संगठन जो अलग देश की मांग करते हैं, ऐसे संगठन जो अलग देश की मांग करते हैं।
यार तोहरे संग एकदम कुछ बैठे भाई। भाई एक बार कहो तो सही।
हमेशा ध्यान दो, जैसे मैंने कहा एग्जाम्पल के तौर पर आईएस आईएस,
हम तुम्हें चाहते हैं जैसे।
ये जो आईएसआईएस आतंकी संगठन है ये अलग देश की मांग करता है और एक इस्लामिक गणराज्य की बात करता है ये। दूसरी चीज, कुछ ऐसे आतंकी संगठन है जो स्वायत्तता की मांग करते हैं।
जिंदगी चाहता
ऐसे आतंकी संगठन जो स्वायत्तता की मांग करते हैं, जैसे नॉर्थ ईस्ट में, उत्तरी पूर्वी भारत में में सक्रिय आतंकी हम संगठन की बात करें। दो बात याद रखना, कुछ ऐसे आतंकी संगठन हैं जो अलग देश की मांग करते हैं, जैसे आईएसआईएस की बात करें। नंबर दो, कुछ ऐसे आतंकी संगठन हैं जो स्वायत्तता की मांग करते हैं, जैसे उत्तरी पूर्वी भारत में सक्रिय आतंकी संगठन। और तीसरी बात, कुछ ऐसे संगठन हैं <clears throat> जो व्यवस्था में परिवर्तन की बात करते हैं। ऐसे आतंकी संगठन जो व्यवस्था में परिवर्तन की मांग करते हैं। हमेशा ध्यान दें इस बात को। <clears throat> मैंने क्या कहा, जितने भी आतंकी संगठन है उनका क्लासिफिकेशन देखो आप। तीन तरह के आतंकी संगठन होते हैं। कुछ ऐसे संगठन हैं जो अलग देश की मांग करते हैं, जैसे श्रीलंका में सक्रिय लिट्टे। लिट्टे क्या चाहता था? अलग देश बनाना चाहता था। दूसरी बात, ऐसे आतंकी संगठन जो स्वायत्तता की मांग करते हैं, जैसे उत्तरी पूर्वी भारत में सक्रिय आतंकी संगठन। और तीसरी बात, ऐसे आतंकी संगठन जो व्यवस्था में परिवर्तन की मांग करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, नक्सली विचारधारा से प्रभावित संगठन, वो चाहते हैं व्यवस्था बदल दी जाए और एक ऐसी व्यवस्था हो जहां सामाजिक न्याय हो, सभी की मूलभूत आवश्यकताएं पूरी हो, वो ये चाहते हैं। <clears throat> हमेशा ध्यान दो इस बात को, ये उद्देश्य के आधार पर आतंकी संगठनों का वर्गीकरण है। लेकिन आतंकवाद के प्रकार है, कितने तरह के आतंकवाद होते हैं। हमेशा वास्तव में देखा जाए आतंकवाद के विविध रूप लगातार उभरते चले जा रहे हैं और वह व्यवस्था के लिए किस तरह चुनौती पैदा करते हैं। जैसे यदि हम बात करें आतंकवाद के प्रकार,
जाए के नीचे काम करत है।
अच्छा रहा रहा पापा के दिमाग खराब कर रहा।
ए तो कहीं ना मिले।
बोले कहते दिमाग मत खराब करो।
मतलब देखा ना जाई।
नहीं।
जा।
काम धाम कुछ बात नहीं।
यदि हम आतंकवाद के प्रकार की बात करें तो सबसे पहले बात करेंगे राज्य प्रायोजित आतंकवाद। राज्य प्रायोजित आतंकवाद। <clears throat> अब सोचो आप, राज्य प्रायोजित आतंकवाद का अर्थ क्या है? जब राज्य, जब कोई देश आतंकी संगठनों को राजनीतिक, आर्थिक और नैतिक समर्थन देने लगे, इसका मतलब यह है आतंकी संगठनों को राजनीतिक, आर्थिक एवं नैतिक समर्थन राज्य द्वारा प्राप्त होना। हमेशा ध्यान दें इस बात को, राज्य प्रायोजित आतंकवाद का अर्थ क्या है? जब किसी भी आतंकी संगठनों को राजनीतिक, आर्थिक और नैतिक समर्थन मिलने लगे, उसे कहते हैं स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म। जैसे पाकिस्तान कश्मीर में सक्रिय आतंकी संगठनों को राजनीतिक, आर्थिक और नैतिक समर्थन देता है। हमेशा ध्यान दें इस बात को, ये जो राज्य प्रायोजित आतंकवाद है, जब नैतिक समर्थन राज्य द्वारा प्राप्त होता है तो इस राज्य प्रायोजित आतंकवाद में क्या होता है? हमेशा कि राज्य प्रायोजित आतंकवाद के में क्या होता क्या है, एक देश अपने भौगोलिक सीमा में आतंकी कैंप को प्रमोट करता है, आतंकियों को प्रशिक्षण देता है। मतलब एक देश अपने भौगोलिक क्षेत्र में आतंकी कैंप को प्रोत्साहन एवं आतंकियों को प्रशिक्षण, पहली चीज। हम दूसरी चीज बात करें, आतंकियों को
मम्मी तोरे में नहीं बा का पापा के बस में नहीं लिखी।
राजनीतिक,
से पीछे से जाने कि मेरे घर के पीछे से।
हम संरक्षण की बात करें, ध्यान से सुने इस बात को। मैंने कहा स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म, राज्य प्रायोजित आतंकवाद की बात करें कि जब आतंकी संगठनों को राजनीतिक, आर्थिक और नैतिक समर्थन जब राज्य द्वारा प्राप्त होता है तो उसे कहते हैं राज्य प्रायोजित आतंकवाद कहा जाता है उसे। जैसे मैंने ये कहा कि जब कोई राज्य आतंकी संगठनों को नैतिक समर्थन देने लगे, अब हमेशा ध्यान दो, जब कोई देश अपने भौगोलिक क्षेत्र में या आतंकी संगठनों को नैतिक, आर्थिक और राजनीतिक समर्थन देता है तो करता क्या है? अपने विशेष भौगोलिक क्षेत्रों में वह आतंकी कैंपों को प्रमोट करता है, उन्हें ट्रेनिंग देता है, उस देश की सेना आतंकियों को प्रशिक्षण देती है और फिर क्या करती है, प्रवेश कराने की कोशिश करती है। फॉर एग्जाम्पल, यदि हम बात करें इंडिया की, तो एक दिन ध्यान देना इस बात को, सोचो ये इंडिया है और ये आपका पाकिस्तान है, मान लिया जाए। मैंने कहा ये भारत है और ये आपका पाकिस्तान है। ध्यान से समझो इस बात को, ये पाकिस्तान क्या करता है, कश्मीर में सक्रिय आतंकियों को राजनीतिक आर्थिक समर्थन देता है। इसका अर्थ यह है, कश्मीर में जो आतंकवाद है वो राज्य प्रायोजित आतंकवाद है। अफगानिस्तान में जो आतंकवाद है वो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है। आप सोचो पाकिस्तान करता क्या है, अपने भौगोलिक क्षेत्रों में आतंकी कैंप चलाता है, उनको ट्रेनिंग देता है, फिर पाकिस्तान की सेना क्या करती है, उन आतंकियों को कश्मीर में प्रवेश करा देती है। और यदि एक तो प्रवेश कराती है, यदि भारत की सेना उन आतंकियों के विरुद्ध कार्रवाई करती है तो पाकिस्तान की मीडिया मानवाधिकार हनन का मुद्दा उठाती है। हमेशा ध्यान दो, मतलब हर हाल में आतंकवाद को नैतिक समर्थन देना। अब हमेशा ध्यान, कई बार क्या होता है कि राज्य प्रायोजित आतंकवाद क्या करता है, ये, ये करता क्या है, आतंकवाद के पोषण के लिए संगठित अपराध को प्रमोट करता है। आतंकवाद पोषण के लिए संगठित अपराध को हमेशा ध्यान दो, ये करता क्या है? ये आतंकवाद के न्यूट्रिशन देने के लिए, उसको पल्लवित पुष्पित करने के लिए यह संगठित अपराध की बात करता है, मतलब ऑर्गेनाइज क्राइम को प्रमोट करता है। और इस ऑर्गेनाइज क्राइम से क्या होता है? ड्रग्स और हथियारों की तस्करी होती है, जिसकी चर्चा हम लोग कर चुके हैं पिछले क्लास में। ये ड्रग्स हथियारों की तस्करी से क्या होता है? आतंकियों के मनोबल में वृद्धि होती है, राज्य प्रायोजित आतंकवाद। दूसरी तरफ ये पाकिस्तान करता क्या है? इन आतंकियों को आतंकी मानता ही नहीं और कश्मीर में सक्रिय आतंकी घटना को धर्म युद्ध कहता है। कई बार क्या होता है कि पाकिस्तान के राजनेता आतंकियों को धार्मिक योद्धा कहते हैं। आप सोचो, हम जब किसी को धार्मिक योद्धा कह के पुकारेंगे, धार्मिक योद्धा के रूप में जब प्रचारित करेंगे, तो अन्य युवाओं का क्या होगा? आतंकी रुझान बढ़ता जाएगा। क्योंकि धार्मिक योद्धा सब ब्रेन वॉश करने में बहुत मदद करता है। अब सोचो, धार्मिक योद्धा कह करके ब्रेन वॉश किया जाएगा, नए आतंकियों की भर्ती क्या हो जाएगी? शुरू हो जाएगी। अब सोचो जरा, ये जो राज्य प्रायोजित आतंकवाद है ये सबसे ज्यादा खतरनाक है। क्यों? रीजन क्या है कि मान लिया जाए कश्मीर में आतंकवाद, कश्मीर में आतंकवाद पनपने का जो भी सोशल या इकोनॉमिक रीजन हो, सामाजिक आर्थिक कारण हो, हम तो उसे समाप्त कर देंगे कि सामाजिक और आर्थिक समस्याओं का हम समाधान कर देंगे, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आतंकवाद समाप्त हो जाएगा। लेकिन ये जब पाकिस्तान से, पाकिस्तान इन कश्मीर में आतंकियों को सपोर्ट करेगा तो क्या होगा? हम 10 को मारेंगे, 20 पैदा होंगे, हम 20 को मारेंगे तो 100 पैदा होंगे। अर्थात यह आतंकी घटनाएँ निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होगी। कारण यह है कि भारत की सेना कश्मीर में आतंकियों को मारती रहेगी और पाकिस्तान नए आतंकियों की भर्ती करता रहेगा। इसलिए यह जो राज्य प्रायोजित आतंकवाद है इसे सबसे खतरनाक माना जाता है।
ये बात हमेशा ध्यान दो। फॉर एग्जाम्पल, नॉर्थ ईस्ट में जो आतंकवादी घटनाएं चल रही हैं वो हमारे लिए ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है, पर कश्मीर में जो आतंकी घटना चल रही है वो हमारे लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। हमारी सेना उसे समाप्त नहीं कर पा रही है, कोशिश करने के बावजूद समाप्त नहीं कर पा रही है। हमेशा ध्यान दो, और न तो आसानी से समाप्त होगा, बेशक कमजोर होगा पर समाप्त नहीं होगा। चूंकि राज्य प्रायोजित आतंकवाद है तो कश्मीर में सक्रिय आतंकियों को पाकिस्तान की सेना का समर्थन भी मिलता है। राज्य प्रायोजित आतंकवाद। हम दूसरी चीज बात करें, आर्थिक आतंकवाद। हमेशा ध्यान दो, आर्थिक आतंकवाद का मतलब क्या होता है? किसी देश की इकोनॉमी में नकली नोटों का विस्तार। कि अर्थव्यवस्था में नकली नोटों का प्रसार, नकली नोटों का प्रसार करना। ध्यान से सुनिए इस बात को, किसी देश की अर्थव्यवस्था में नकली नोटों का प्रसार करना, अर्थात ये जो आर्थिक आतंकवाद है इसका उद्देश्य क्या है? किसी देश की अर्थव्यवस्था को बर्बाद कर देना। इसका उद्देश्य उद्देश्य किसी देश की अर्थव्यवस्था को बर्बाद करना है। जैसे <clears throat> आप इकोनॉमी में पढ़ोगे या जब इकोनॉमिक्स की क्लास लूंगा तो बताऊंगा, जब मार्केट में जाली नोट, नकली नोटों का प्रसार होता है तो अचानक डिमांड क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। जब डिमांड बढ़ेगी, मांग जब बढ़ती है ना, जब डिमांड बढ़ती है तो उसका परिणाम क्या होगा, हमेशा ध्यान दो, जब डिमांड में वृद्धि होगी ना तो क्या होगा कि डिमांड के सापेक्ष यदि कीमतें नहीं बढ़ पाई तो महंगाई बढ़ जाएगी, जिसे हम इकोनॉमी की भाषा में कहें इन्फ्लेशन। और जब महंगाई बढ़ती है तो उसका परिणाम क्या होता है, ये बात हमेशा ध्यान दो। हम इसे कहते हैं आर्थिक आतंकवाद। सिंपल चीज है कि नकली नोटों का प्रसार करके इकोनॉमी में डिमांड क्रिएट किया जाता है बड़े पैमाने पे। अचानक जब डिमांड बढ़ जाएगी तो महंगाई बढ़ जाती है। हमेशा ये है आर्थिक आतंकवाद। हम दूसरी चीज, पर्यावरणीय आतंकवाद क्या है? यदि हम पर्यावरणीय आतंकवाद की बात करें तो किसी देश के पर्यावरण को क्षति पहुंचाना, पर्यावरण को बड़े पैमाने पर, हमेशा ध्यान दो इस बात को, इसे कहते हैं पर्यावरणीय आतंकवाद। एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं। जब अमेरिका इराक के बीच युद्ध हुआ और जब इराक ने कुवैत पर हमला किया, प्रतिक्रिया स्वरूप अमेरिका ने जब इराक पर हमला किया तो इराक ने क्या किया, अनेक तेल कुओं में आग लगा दी, उससे बड़े पैमाने पर पॉल्यूशन बढ़ गया, समुद्र में तेल को छोड़ दिया गया क्योंकि तेल की जो पाइपलाइनें थी उस पर आक्रमण किया गया। बड़े पैमाने पर समुद्र में तेल का रिसाव हुआ और जब तेल का रिसाव हुआ बड़े पैमाने पर समुद्र में, तो जितने भी समुद्री जीव जंतु थे उनका विनाश होने लगा, क्योंकि समुद्र का भी एक बायोसिस्टम है।
यदि उसमें परिवर्तन होगा तो सिस्टम में जीवित रहने वाले जीव जंतु के विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। जैसे ये कहा जाए, अमेरिका और जब वियतनाम का युद्ध हुआ तो अमेरिका ने बड़े पैमाने पर रसायनों का प्रयोग किया और वियतनाम के जंगलों पर रसायनों का छिड़काव किया। उससे बड़े पैमाने पर पर्यावरण को क्षति पहुँची, अनेक जीव जंतु नष्ट हो गए। पर्यावरणीय आतंकवाद। आप सोचो जरा, धार्मिक आतंकवाद की बात करें, कई बार अखबारों में इस्लामिक आतंकवाद शब्द का प्रयोग किया जाता है, लेकिन शब्द अपने आप में गलत है। गलत इसलिए है क्योंकि इस्लाम आतंक की शिक्षा नहीं देता। दुनिया का कोई भी धर्म हो, वो आतंक की शिक्षा कभी नहीं देता है। हाँ, ये बेशक कुछ धर्म का दुरुपयोग करते हैं, चाहे इस्लाम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे ईसाइयत हो। अनेक लोग क्या करते हैं, धर्म का दुरुपयोग करते हैं और धर्म के नाम पर ब्रेन वॉश करते हैं। ये अलग चीज है कि प्रेजेंट टाइम में जितने भी आतंकी संगठन है वो ज्यादातर उन देशों में सक्रिय है जो मुस्लिम राष्ट्र हैं, या आतंकी संगठन के जो सक्रिय सदस्य हैं वो सब के सब इस्लाम से जुड़े हुए हैं। चाहे कश्मीर में सक्रिय आतंकी संगठन हो, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, हम बात करें सीरिया, नाइजीरिया, सोमालिया की हम बात करें, या हम इराक की बात करें, आईएसआईएस, ये सब के सब मुस्लिम राष्ट्र से जुड़े हुए हैं, ये इस्लाम से जुड़े हुए हैं। और ये आतंकी संगठन करते क्या है, कुरान की गलत व्याख्या करते हैं और उसके आधार पर नए आतंकियों की भर्ती करते हैं। बेशक हमेशा ध्यान दो, अखबारों में इस्लामिक आतंकवाद शब्द का प्रयोग किया जाता है, लेकिन यह शब्द अपने आप में गलत है। इस्लामिक आतंकवाद नहीं, धार्मिक आतंकवाद। हमेशा ध्यान दो इस बात को। जैसे हम बात करें 1990 से पहले पंजाब में बड़े पैमाने पर आतंकवाद था और सबके सब सिख समुदाय से थे। नॉर्थ ईस्ट में जितने भी आतंकी संगठन है वो सब के सब क्रिश्चियन है।
हम आयरलैंड की बात करें, आतंकी संगठन की बात करें, हम जर्मनी की बात करें, हम स्पेन की बात करें, सोचो आप इटली की बात करें, यहां जितने भी आतंकी संगठन सक्रिय हैं अधिकांश क्रिश्चियन है, ईसाई धर्म से जुड़े हैं। तो ईसाई आतंकवाद शब्द का प्रयोग क्यों नहीं किया जाता? इस्लामिक आतंकवाद शब्द का प्रयोग क्यों? बेशक प्रेजेंट टाइम में जो आतंकवादी हैं उनकी सबसे ज्यादा संख्या इस्लाम से जुड़े लोगों की है। बल्कि यह कहा जाए सबसे ज्यादा खुखार जो आतंकी संगठन है वह इस्लामिक, इस्लाम से जुड़े हुए हैं। इनके जो नाम है इस्लाम के नाम पर है। इसलिए कई बार इस्लामिक आतंकवाद की बात तो की जाती है, पर मेरा व्यक्तिगत विचार है, व्यक्तिगत विचार कि इस्लामिक आतंकवाद शब्द का प्रयोग करना गलत है। जैसे हमने ये कहा धार्मिक आतंकवाद, हमेशा ध्यान दो, ये कहा जाए धर्म के नाम पर आतंकवाद को प्रोत्साहन, नाम पर आतंकवाद को प्रोत्साहन। हमेशा ध्यान दो इस बात को, धर्म के नाम पर आतंकवाद को प्रोत्साहन। ये धार्मिक आतंकवाद में क्या होता है? आतंकी घटनाओं को धार्मिक युद्ध कहा जाता है। इसमें को धार्मिक युद्ध कहा जाता है। हमेशा ध्यान दो इस बात को। देखो आप, इसमें आतंकी घटनाओं का धार्मिक युद्ध कहा जाता है और आतंकियों का धार्मिक योद्धा कहा जाता है। आतंकियों को धार्मिक योद्धा कहा जाता है।
योद्धा। हमेशा ध्यान दो, ये जो धार्मिक आतंकवाद है या धर्म के नाम पर आतंकवाद को प्रमोट किया जाता है। जैसे मैंने ये कहा, पाकिस्तान या अफगानिस्तान में सक्रिय तालिबान या अलकायदा, ये लोग कैसे धर्म का दुरुपयोग करते हैं और नए आतंकियों की भर्ती करते हैं। एक बेस्ट एग्जाम्पल देता हूं आपसे। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बॉर्डर पर तालिबानियों ने क्या किया कि जन्नत का छोटा सा नजारा बनाया और दस कमरे उसमें युवाओं को रखा जाता था और जो अपेक्षा करते थे उन्हें वह चीज उपलब्ध कराई जाती थी, चाहे कबाब हो चाहे कोई भी चीज हो। अब सोचो आप, एक हफ्ता रखने के बाद उन युवाओं से कहा जाता था कि जन्नत का छोटा सा नजारा है, ऐसा ही जन्नत होता है। आपने इच्छा की, आपकी इच्छा की पूर्ति हुई। वास्तव में जन्नत जाना चाहते हो तो इस्लाम के लिए अपनी कुर्बानी देनी होगी। किस तरह ब्रेन वॉश किया जा रहा है। तो यह कहा जाता था तुम कितने खुशनसीब हो कि अल्लाह ने तुम्हारा चयन किया है। धार्मिक <clears throat> वो युवा, उन युवाओं का ब्रेन वॉश करके आतंकी बना दिया जाता था। अब वो आतंकी इस्लाम के नाम पर शहीद होने में गर्व की अनुभूति करते थे और पब्लिक प्लेस पर बम ब्लास्ट करना या स्वयं को बम से उड़ा लेना, किस तरह ब्रेन वॉश किया जा रहा है। अब एक प्रश्न, एक कहानी सुनाता हूं। फिल्म आई थी आमिर, आमिर एक फिल्म आई थी। आमिर फिल्म में यह दिखाया गया कि एक डॉक्टर जो है इंडिया में एयरपोर्ट पर उतरता है, उतरने के कुछ देर बाद उसका सामान चोरी हो जाते हैं, वो खोजता है। कुछ देर बाद दो लोग आते हैं बाइक से, कहते हैं तुम्हारा सामान मिल जाएगा, पर चलो मेरे बॉस के पास। वो जाता है, उसका बॉस आतंकियों का सरगना है। वो कहता है तुम कितने खुशनसीब हो कि अल्लाह ने तुम्हारा चयन किया है, तुम्हें ये नेक काम करना है, मरने के बाद तुम्हें जन्नत मिलेगी। वो मना कर देता है। तो आतंकियों का सरगना उसके एक परिवार के एक मेंबर को मार देता है, वो डर जाता है। अब पब्लिक प्लेस पर बम विस्फोट करने के लिए तैयार हो जाता है।
सिंपल चीजें किस तरह वो आतंकियों का सरगना कहता है कि तुम कितने खुशनसीब हो कि अल्लाह ने तुम्हारा चयन किया है। सोचो आप किस तरह नए आतंकियों की भर्ती, जब उन्हें धार्मिक योद्धा कहा जाता है, परिणामतः क्या होता है? धर्म के नाम पर युवाओं का ब्रेन वॉश करना आसान। आज युवाओं का ब्रेन वॉश करना आसान हो गया, धर्म के नाम पर युवाओं का ब्रेन वॉश करना आसान हो गया। सोचो जरा, मैंने क्या कहा, ये जो धर्म है, ये धर्म के नाम पर उनका ब्रेन वॉश करना आसान हो गया। स्वाभाविक है नए आतंकियों की भर्ती आसान। की भर्ती आसान हो जाती है। एक चीज सोचो जरा कि धर्म के नाम पर युवाओं का कैसे ब्रेन वॉश किया जाता है। बल्कि मैं ये कहूं कि धर्म के नाम पर युवाओं का ब्रेन वॉश करना कितना आसान है। धार्मिक आतंकवाद, और इस समय जितने भी आतंकी संगठन सक्रिय हैं, जितने सबके सब धार्मिक आतंकवाद है। कई बार इस धार्मिक आतंकवाद को ही इस्लामिक आतंकवाद कहा जाता है। हमेशा ध्यान दो, यानी कई बार इस्लामिक आतंकवाद कहा जाता है। धार्मिक साइबर आतंकवाद का मतलब क्या होता है? साइबर, हम आतंकवाद की बात करें, साइबर आतंकवाद में क्या होता है कि साइबर हमला, साइबर अटैक की बात करते हैं। इसमें क्या होता है, कंप्यूटर में दर्ज सूचनाओं को हैक कर लेना, नष्ट कर देना। इसका मतलब यह है देखो आप, कंप्यूटर में दर्ज सूचनाओं को हैक करना या नष्ट कर देना। अब सोचो, इसे कहते हैं साइबर आतंकवाद। ये जो साइबर टेररिज्म है, यह अभी सबसे ज्यादा खतरनाक होता जा रहा है। रीजन ये है कि इंडिया डिजिटल इंडिया की ओर अग्रसर हो रहा है, हर एक चीज का डिजिटलाइजेशन हो रहा है। अब सोचो जरा, मान लिया जाए कि हमने डिजिटल इंडिया की बात की, डिजिटल हमने इंडिया की बात की। अब सोचो, जब डिजिटल इंडिया की बात करेंगे तो पूरा प्रशासन किस पर निर्भर हो जाएगा? प्रशासन हमेशा यह कहा जाता है, प्रशासन भी डिजिटल है, प्रशासन का डिजिटलीकरण हमेशा ध्यान दो, सभी सेवाओं का का डिजिटलीकरण, जितनी भी सेवाएं हैं उन सभी सेवाओं का डिजिटलीकरण हो जाएगा। यह कहा जाता है राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण सूचना डिजिटल रूप में मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं, मतलब हर एक चीज का डिजिटलीकरण हो जाएगा। आप सोचो साइबर आतंकवाद में क्या हुआ, यदि सूचनाओं को हैक कर लिया गया तो मैंने क्या कहा, पूरा का पूरा प्रोग्राम एक सॉफ्टवेयर पर चलता है। जैसे आपका मोबाइल देखो आप, आपकी क्लास भी चल रही है, आपका मोबाइल भी सॉफ्टवेयर पर चल रहा है। यदि कोई व्यक्ति आपके सिस्टम में एंट्री किया और सूचनाओं को नष्ट कर दिया, आपके मोबाइल में जितने भी आंकड़े हैं, एक हैकर चाहेगा तो एक सेकंड में नष्ट कर देगा, आप कुछ नहीं कर पाओगे, सारे आंकड़े नष्ट हो गए। सोचो आप, आप पूर्णतः अकेला हो गए, क्योंकि डिजिटल इंडिया में लोग एक दूसरे से जो रिलेशन स्थापित करेंगे वो डिजिटल फॉर्म में। फॉर एग्जाम्पल, आपको गैस भरवाना है, ऑनलाइन बुकिंग करनी है, मोबाइल, ये सब कुछ सॉफ्टवेयर से चल रहा है, या ऐप की बात करें तो ये जो साइबर आतंकवाद है, जब हैक करेगा या नष्ट कर देगा सूचनाओं को, तो पूरा प्रशासन ठप हो गया, सेवाएं मिलना बंद, ये कहा जाए आपकी राष्ट्रीय सुरक्षा खतरे में पड़ जाएगी। इसलिए साइबर आतंकवाद की आलोचना की जाती है। साइबर टेररिज्म की बात करें, अंत में आया विचारधारा उन्मुख आतंकवाद। हमेशा ध्यान दें इस बात को, विचारधारा उन्मुख आतंकवाद की बात करें, उन्मुख आतंकवाद, हमेशा ये जो विचारधारा उन्मुख आतंकवाद है, इसमें दो चीजें हैं, एक वामपंथ उग्रवाद और दूसरा है दक्षिणपंथी उग्रवाद।
हमेशा ध्यान दो, एक है वामपंथ उग्रवाद और दूसरा है दक्षिणपंथी उग्रवाद की बात करें। ये जो वामपंथ उग्रवाद है ये क्या है? ये विचारधारा पर निर्भर है, एक आइडियोलॉजी है, मतलब ये वामपंथी आइडियोलॉजी है या माओवादी विचारधारा पर निर्भर है। माओवादी विचारधारा पर आधारित है। हमेशा ध्यान दो इस बात को। ये जो विचारधारा है, इनका मानना है, ये जो माओवादी विचारधारा है, इनका ये मानना है कि शक्ति बंदूक की नली से निकलती है। हमेशा ध्यान दो, मैंने क्या कहा, ये वामपंथ उग्रवाद है और यह माओवादी विचारधारा पर आधारित है। इसकी मान्यता यह है, इसकी मान्यता यह है कि जो शक्ति है वो बंदूक की नली से निकलती है। इसलिए जो वामपंथी उग्रवाद है ये करता क्या है, हिंसक आंदोलन के माध्यम से व्यवस्था में परिवर्तन चाहता है। यह हिंसक माध्यम से व्यवस्था में परिवर्तन, हमेशा ध्यान दो, ये जो वामपंथ उग्रवाद है, मैंने क्या कहा, यह माओवादी विचारधारा पर आधारित है। <clears throat> इसकी मान्यता यह है कि शक्ति जो है बंदूक की नली से निकलती है, यह ऐसा मानता है। यह हिंसक आंदोलन के माध्यम से व्यवस्था में परिवर्तन चाहता है। यह चाहता है कि पूरी व्यवस्था को बदल दी जाए।
और व्यवस्था में परिवर्तन के लिए यह हिंसक आंदोलन की वकालत करता है। वामपंथ उग्रवाद दुनिया के अनेक देशों में इनके जो एग्जाम्पल हैं, यदि हम एग्जाम्पल की बात करें हमेशा, जैसे यदि हम बात करें उदाहरण वामपंथ के उदाहरण की बात करें हम लोग, उदाहरण देखो आप, जर्मनी में चल रहा है रेड आर्मी, इटली में जो चल रहा है रेड ब्रिगेड, हमेशा पेरू में चल रहा है शाइनिंग पाथ, और जो भारत में चल रहा है नक्सल। हमेशा ध्यान दो, ये एग्जाम्पल है वामपंथ उग्रवाद का एग्जाम्पल। जर्मनी में रेड आर्मी है, इटली में रेड ब्रिगेड है, <clears throat> पेरू में शाइनिंग पाथ है और इंडिया में, भारत में नक्सलवाद है। हमेशा ध्यान दो इस बात को, ये वामपंथी उग्रवाद है। हमेशा ये व्यवस्था में तीव्र परिवर्तन चाहते हैं, क्योंकि इन्हें लगता है कि वर्तमान व्यवस्था में उनके साथ सामाजिक न्याय नहीं हो रहा है, तो चाहते हैं कि ऐसी व्यवस्था हो जहां उनके साथ न्याय हो। लेकिन जो दक्षिण दक्षिणपंथी उग्रवाद है, ये व्यवस्था को बनाए रखना चाहते हैं, व्यवस्था को बनाए रखना चाहते हैं। एक बात हमेशा ध्यान दो इस बात को, ये सारे आतंकवाद के विविध रूप हैं, जैसे राज्य प्रायोजित आतंकवाद, साइबर आतंकवाद, धार्मिक आतंकवाद, पर्यावरणीय आतंकवाद, आर्थिक आतंकवाद और अगला विचारधारा उन्मुख आतंकवाद। सोचो आप, इतने सारे आतंकवाद के रूप हैं, हमेशा ध्यान दो इस बात को, ये है विचारधारा उन्मुख आतंकवाद, आइडियोलॉजी बेस्ड टेररिज्म। आगे हम टॉपिक पर बात करेंगे। अब एक प्रश्न उठा, जब हम आतंकवाद की बात करते हैं, हमेशा ध्यान दो, जब आतंकवाद की बात करते हैं तो दो रूप होते हैं। एक आतंकवाद का बीज बोता है और दूसरा आतंकवाद को पल्लवित पुष्पित करता है। कैसे और किस रूप में, इसको ध्यान से समझो इस बात को। जैसे जब हम आतंकवाद की बात करते हैं तो दो चीजें हैं। एक तो आतंकवाद का बीजारोपण होता है, एक आतंकवाद को पल्लवित पुष्पित करना। आतंकवाद का बीजारोपण और दूसरी बात आतंकवाद को पल्लवित पुष्पित करना। आतंकवाद को पल्लवित एवं पुष्पित करना, ये दो की बात करेंगे। मतलब आतंकवाद का बीज बोता कौन है और आतंकवाद एक बट वृक्ष का रूप लेता क्यों है। सोचो आप, यदि हम बीजारोपण की बात करेंगे तो दो चीज होगी, एक राजनीतिक कारक और दूसरा है धार्मिक कारक। इसके विस्तार में दो फैक्टर काम करते हैं, सामाजिक कारक और हम बात करें आर्थिक कारक।
हमेशा ध्यान दें इस बात को। ये हम बातें करें, आतंकवाद के बीजारोपण की बात करें या आतंकवाद को पल्लवित और पुष्पित करने की बात करें, हम ध्यान से सुनिए इस बात को। पॉलिटिकल फैक्टर होता है, रिलीजियस फैक्टर है, सोशल फैक्टर है और इकोनॉमिकल फैक्टर है। प्रश्न कैसे पूछेगा UPSC, आगे हम बात करेंगे। ये जो पॉलिटिकल फैक्टर है ये कैसे आतंकवाद को प्रमोट करेगा, और जो रिलीजियस फैक्टर है ये कैसे आतंकवाद को प्रमोट करेगा, जो सोशल फैक्टर है या इकोनॉमिकल फैक्टर है ये दोनों आतंकवाद को कैसे प्रमोट करेंगे, यह प्रश्न उठ खड़ा हुआ। ध्यान से सुना इस बात को, ये पॉलिटिकल फैक्टर है, ये राजनीतिक।